जब अगर आप pregnancy कंसीव करने के लिए ट्राई करते हैं तो हर एक महीने आपके मन में सवाल ये ज़रूर आता है कि इस बार pregnancy रुकेगी या फिर उम्मीद टूट जाएगी। तो आज इसी वीडियो को आगे बढ़ाते हुए कुछ मैं आपको ऐसे लक्षणों के बारे में बताऊंगी जिस समय अगर आपकी pregnancy कंसीव होती है, यानी कि अगर आपका सक्सेसफुल इम्प्लांटेशन हो जाता है, उसके बाद से आपके शरीर में बहुत सारे ऐसे बदलाव होते हैं। और जो महिलाएं काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं उनमें ये लक्षण काफ़ी उभर कर आते हैं। तो वो कौन से ऐसे लक्षण होते हैं जो कि आपको दिखाई देते हैं आपकी pregnancy कंसीव जब होती है इम्प्लांटेशन के बाद, वो भी डेट मिस होने के 2-3 दिन पहले की अगर मैं बात करूँ तो कुछ ऐसे प्रोमिनेंट सिम्टम होते हैं जिससे भी आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपने pregnancy कंसीव कर ली है। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को जानने के लिए शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखिएगा। अगर आपके शरीर में कुछ ऐसे बदलाव होते हैं तो अपने शरीर को नोटिस करके उन बदलावों से मैच करिए। अगर आपको ये सारे बदलाव दिखाई देते हैं तो आप इसे एक pregnancy के लक्षण को मान सकते हैं। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल Twins My World पे स्वागत है। अगर आप चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके मुझे मोटिवेट करें। अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं और आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो उसके लिए मैं दिल से आपको thank you बोलना चाहूँगी। बढ़ते अपने वीडियो की तरफ। जैसा मैंने आपको बताया कि जिस दिन आपका पीरियड आता है उसके 2-3 दिन पहले ही से आपको कुछ ऐसे सिम्टम दिखाई देने शुरू होते हैं और ये सिम्टम काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट होते हैं क्योंकि इस समय आपके प्रोजेस्ट्रॉन की जो मात्रा होती है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ी हुई होती है। क्योंकि pregnancy जब रुकती है तो pregnancy रुकने के बाद आपके pregnancy के हार्मोन भी तेज़ी से बढ़ते हैं, जैसे कि बीटा HCG हुआ, एस्ट्रोजन हुआ, प्रोजेस्ट्रॉन हुआ। तो जैसे जैसे प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ेगा, यानी जो आपके बच्चे को सस्टेन करने के लिए ज़रूरी है, आपके बच्चे को 9 महीने गर्भ में सुरक्षित रखने के लिए ज़रूरी है, वो प्रोजेस्ट्रॉन जैसे जैसे बढ़ता है तो आपके जो प्राइवेट पार्ट का जो डिस्चार्ज है वो भी थोड़ा सा बढ़ना शुरू होता है। वो एक ऐसा आपको क्रीमी डिस्चार्ज अगर आपको पीरियड आने के 2-3 दिन पहले फील होता है तो उसे भी आप एक लक्षण के रूप में मान सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ अगर आप नॉजिएटिक फील कर रहे हैं, आपको काफ़ी ज़्यादा उबकाई जैसी आ रही है, किसी फूड को देख के उबकाई आ रही है या किसी फूड को देख के काफ़ी ज़्यादा वो पसंद आ रहा है, या कई बार ऐसा होता है कि आप थकान जैसा फील कर रहे हैं या आपको ब्रेथलेसनेस हो रही है, आपको वॉमिटिंग जैसी फील हो रही है, तो ये लक्षण भी आपकी pregnancy के होते हैं। कई बार जो महिलाएं होती हैं वो आपकी प्री मेंस्ट्रुएशन सिंड्रोम के साथ भी pregnancy को लेके कंफ्यूजन में आ जाती हैं। लेकिन नॉजिएटिक फीलिंग होना या थका थका फील होना या किसी फूड को देख के आपको चिड़चिड़ाहटपन होना, ये सारे आपके प्री मेंस्ट्रुएशन सिंड्रोम नहीं बल्कि आपकी pregnancy होती है। तो ये लक्षण अगर आपको दिखाई देते हैं तो आप इसे एक pregnancy के सिम्टम मान सकते हैं। साथ ही साथ जो आपका इम्प्लांटेशन होता है, यानी पीरियड का डेट जिस दिन आता है उसके एक हफ्ते के पहले अगर आपको इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग आती है, बहुत हल्की सी ब्लीडिंग होगी, मामूली सा अगर आपको स्पॉटिंग लगता है या आपकी पैंटी में कुछ हल्का सा दाग लगता है जो कि भूरे रंग का है या फिर बहुत ही मटमैले कलर का है, या फिर हो सकता है कि आपको पिंक रंग का भी डिस्चार्ज अगर दिखाई देता है बहुत ही हल्का, उसको आप ब्लीडिंग मत समझ लीजिएगा कि ब्लीडिंग जो मैंने बोला तो फ्लो नहीं होगा, बल्कि हल्की सी स्पॉटिंग होगी जो कि मे बी शायद आपको पैंटी में एक दाग सा भी दिखाई दे सकता है। वही दाग आपकी इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग होती है और ये बहुत सारी महिलाओं को फील होता है। लेकिन हाँ, बहुत सारी ऐसी भी महिलाएं होती हैं जिनको इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग होती ही नहीं है, तो इसका ये कतई भी मतलब नहीं है कि उन्होंने प्रेगनेंसी कंसीव नहीं की होगी, क्योंकि प्रेगनेंसी के और भी बहुत सारे लक्षण हैं जो कि आपको अगर दिखाई देते हैं, जो कि मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने कंप्लीट ऐसे 10 सिम्टम के बारे में बताया था जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट होती हैं। उसमें से अगर आपको 6 भी लक्षण मिलते हैं तो भी आप मान सकते हैं कि आपने प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है। तो इस वीडियो को क्लियर करने के बाद, ये जो डाउट है उसको क्लियर करने के बाद आपको इस वीडियो को देखना चाहिए ताकि आप और भी सिम्टम को मैच कर पाइए कि कौन कौन से और भी सिम्टम होते हैं जो कि आपको दिखाई देते हैं। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ शेयर करिएगा और इस वीडियो को देखना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching Twins My World.